IBS Records ਦਾ ਧਾਰਮਿਕ ਉਪਰਾਲਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ, ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ, ਆਦ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ, ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। गुरु रूप गुरु सवारी सत्संगत जी, चल रही जपजी साहिब की लड़ी पवित्रता कथा आप सब जन श्रवण कर रहे हैं। सो आज की कथा जो है वो जपजी साहिब के मध्य में यानी सोदर से प्रारंभ है। हम सब मिलकर गुरु साहिब जी की पवित्र वाणी की समझ, जो वाणी है उसके बारे में हम समझना करें और सब मिलकर गुरु नानक साहब जी से प्रार्थना करें, गुरु नानक देव जी से कि ये कथा शुद्ध शुद्ध अच्छे से हमारे लिए, हमारे जीवन में लाभदायक हो। तो फतेह बुलाएं, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। तो जब के गुरु नानक साहिब महाराज जी सिद्धों के साथ उत्तर प्रश्न कर रहे थे, तब गुरु नानक साहिब महाराज जी से सिद्ध पुरुषों ने पूछा कि महाराज कृपया हमें ये बताएं कि उस परवरदिगार परमात्मा को कौन-कौन गाते हैं, अथवा हम ही गाते हैं, क्या पंछी भी गाते हैं, क्या वनस्पति, क्या ये वन पौन पानी सब गाते हैं? तो गुरु नानक साहिब महाराज जी ने बहुत अच्छा कमाल का उत्तर दिया। पहले तो सिद्ध पुरुष ये पूछ रहे थे महाराज कि अगर परमात्मा सब कुछ देखता है, सारी सृष्टि को देखता है, वो जानता है सबके बारे में, तो फिर वो कहाँ पे बैठ के देखता है? तो गुरु नानक साहब महाराज जी बादलील उत्तर देते हैं और गुरु नानक साहिब महाराज जी सिद्ध पुरुषों से उत्तर में उनका जो जवाब देते हैं, गुरु साहब फरमाते हैं, सोदर केहा सो कर केहा। गुरु साहब फरमाते ऐसे दिलों को उस प्रभु का दर कैसा वर्णन करें, उस प्रभु का घर कैसा होगा मालूम ही नहीं। सो कर केहा, कैसा घर होगा उनका, जित बह सर्ब समाले, जिस पर वो बैठकर सब, सब जीव जंत को, सब प्राणियों को संभालते हैं, सब वनस्पति को, सब जीव जंत को संभालते हैं। जेत बह, जिस पर बैठ करके सर्ब संभाले, और सर्ब नाम है सबको संभालने वाला परमात्मा, उसके बारे में कुछ कहा नहीं जाता है। जिस स्थान पर वो बैठकर देखते हैं तो उस स्थान का कुछ वर्णन नहीं किया जा सकता है, वो कितना बड़ा है।
कितना ऊंचाई है उसकी, कितनी लंबाई है, कैसा है देखने में, उसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। तो सिद्ध पुरुषों ने पूछा कि जैसे हम ये दुनिया में देखते हैं कि बहुत अनेक प्रकार के हम शंख पूरते हैं शाम के समय में, सुबह के समय में, बर्बाद के समय में शंख पूरते हैं, रात के समय में संध्या वंदन में हम शंख पूरते हैं, तो क्या हम हम जैसे पुरुष ही पूरते हैं कि कोई और भी पूरता है? तो गुरु साहब जी ने बहुत सुंदर उसका उत्तर दिया। तो गुरु नानक साहब फरमाते हैं, वाजे नाद अनेक असंखा, ऐ सिद्ध पुरुषों, अनेक ही असंख्य जिसकी गिनती नहीं की जा सकती है, हे वाहिगुरु तेरे दर पे अनेक ही जो बाजे बजते हैं, अनेक ही तेरे दर पर शंखों की ध्वनि उच्चारण होती है। केते वावण हारे, और कितने ही अनगिनत ही लोग हैं जो अनगिनत ही साधु हैं, अनगिनत ही महात्मा है, जो अनगिनत ही तुम्बर लोग हैं, जो अपनी तुम्बर की वजह से, अपने नाद की वजह से, अपने बाजों की वजह से, शंख की वजह से परवरदिगार का गुण गायन करते हैं। तो सिद्ध पुरुषों ने सुनकर बहुत आनंदित प्राप्त हुआ उनको, और उन्होंने सोचा कि करोड़ों ही देवते हैं, करोड़ों ही सिद्ध पुरुष हैं जो उस परमात्मा के अनेकों ही दरों में बाजे बजते हैं, शंख की ध्वनि बजती हैं और अनेक प्रकार के नाद उठते हैं। तो इसलिए फिर फरमाया, सिद्ध पुरुषों ने पूछा, सतगुरु नानक देव जी कृपया हमें ये बताएं कि ये जो राग है, जो हम राग अलापते हैं, हम उनको गाते हैं, गायन करते हैं, जो बड़े बड़े राग वेदों को, रागनी को गायन करते हैं, तो क्या उस परमात्मा को ये भी गायन करती हैं? क्या इनको इंसान ही गायन कर सकता है? तो गुरु नानक सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने बाकमाल उत्तर देते हुए फरमाया, केते राग परी स्यो कहियन, कितने राग हैं, रागनी है उनकी घरवाली, कितने राग हैं, कितनी रागनी हैं, परी कितनी हैं, स्यो कहियन, कितने कहें उनके बारे में, सब के सब केते गावन हारे, के सब कितने ही राग हैं, आगे राग की घरवाली जो रागनी है, और कितने ही उनको गाते हैं, उनके परमात्मा परवरदिगार की सिफतो तारीफ को गायन करते हैं, रागनी और राग। तो गुरु साहब फरमाते हैं केते, केते का मतलब है कितने, के जिसकी गिनती नहीं की जा सकती है, उनके बारे में गुरु नानक साहिब महाराज जी इस प्रकार से सिद्धों को समझा रहे हैं।
तो फिर फरमाते हैं कि सतगुरु नानक देव जी कृपया हमें ये बताएँ कि जो इस सब सृष्टि के अंदर क्या उसको और कौन-कौन सी चीज़ गायन करती है। माना राग भी करते हैं, रागनी भी करती हैं, परी भी करती हैं, वो फरिश्ते भी करते हैं, वो सब के सब पीर पैगंबर, सब के सब देव देवी आदि सब के सब उस परमात्मा की तारीफ को गायन करते हैं। तो कृपया सतगुरु जी हमें ये भी बताएँ, उनके अलावा कोई और भी करता है? तो सतगुरु नानक साहिब महाराज जी ने बहुत सुंदर उत्तर दिया और फरमाते हैं, गावह तोहनो पौण पानी बैसंतर। सतगुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, ऐ सिद्ध पुरुषो, तोहनु उस वाहेगुरु परमात्मा को पौन जो है पवन देव, जो हवा का मालिक है, तूफानों का मालिक है, आंधियों का मालिक है, पौन पौन देवता भी इस परमात्मा को गायन करता है। पौन देव स्वयं परमात्मा के शुद्ध विचारों को गायन करते हैं। पानी बैसंतर, पौन और पानी और बैसंतर, ये जो इतना बड़ा अथाह समंदर है जिसका उल्लेख नहीं मिलता, कोई लिखी इसकी लिपि नहीं मिलती है, कोई लिखा इसका सिरा नहीं मिलता, ये समंदर देव भी उस परवरदिगार परमात्मा को गायन करते हैं, उसकी तारीफ को गायन करते हैं। बैसंतर देवता जो है वो भी उस परवरदिगार की खुशी तारीफ को गायन करते हैं। ऐ सिद्ध पुरुषों, इस सृष्टि में ऐसा कोई जन नहीं जो उस परवरदिगार परमात्मा के हजूर में उसकी तारीफ को गायन करे। ऐसा कोई जीव नहीं, ऐसी कोई वनस्पति नहीं जो उसको चावर ना करे, जो उस परमात्मा के लिए अच्छे अच्छे शब्दों का गायन ना करे, ऐसा कोई भी नहीं है। तो फिर <clears throat> गुरु नानक साहिब जी फरमाते हैं कि उनको कौन-कौन और गाते हैं। तो गुरु नानक साहिब महाराज ने बहुत अच्छे उत्तर में उनको बोला कि उनको कौन-कौन गाते हैं, हम तुम्हें उनके बारे में श्रवण कराते हैं। तो गुरु साहब फरमाते हैं, गावै राजा धर्म द्वारे। गुरु साहब फरमाते हैं कि जो धर्म का राजा है, मान्य धर्म राजा, धर्म का राजा जो है द्वारे, उसके घर में उस परमात्मा के द्वार के दहलीज के ऊपर वो धर्म राजा भी उसको गायन करता है।
उसकी तारीफ को, उसकी सलाह को, उसके मशवरे को, उसकी बनाई सृष्टि के जज्बात को धर्म राजा खुद परवरदिगार के द्वारे पर बैठ करके अच्छे से गायन करता है और उसकी खुशी में सदा मंगल रहता है, अमंगल नहीं, मंगल, खुशी खेड़े में रहता है। फिर गुरु नानक साहब फरमाते हैं कि उस वाहिगुरु परवरदिगार के नाम को जो पीने वाले पुरुष हैं, जिस नाम रूपी अमृत को पीने वाले हैं, वो सदैव अमर होते हैं और जिसके नाम में जीते हैं उनका तन मन रोग से रहित हो जाता है, कभी उनको काल नहीं आता। पोह न सके काल, उसको काल खत्म नहीं कर सकता। तो इसलिए गुरु नानक साहिब जी पवित्र वाणी में फरमाते हैं जपजी साहिब की, तो सिद्ध पुरुषों ने फिर उत्तर किया, प्रश्न किया, सतगुरु नानक देव जी कृपया हमें एक छोटी सी बात के बारे में और बताएं। क्या उस परवरदिगार को ये जो दुनिया के सन्मुख, सृष्टि के सन्मुख चीज दिखती नहीं है, क्या वो भी गायन करते हैं जो हमें दिखता नहीं है सामने? तो सतगुरु नानक साहब महाराज ने सुंदर आवाज अपनी सुंदर वाणी में उच्चारण किया, गावह चेत गुपत लिख जान है, के ऐ सिद्ध पुरुषो, उस परमात्मा, उस वाहेगुरु के जश को चित्र गुप्त दो पुरुष हैं, जो रात के समय में गुप्त जो होता है उसकी ड्यूटी रात में है, वो रात को ड्यूटी करता है। और जो चित्र है, चित्र जो है वो दिन को ड्यूटी करता है, और जो चित्र जो है वो दिन में इंसान के किए कर्मों को लिखता है, और जो गुप्त है वो रात के अंधेरे में जब सारी सृष्टि विश्राम में पहुंच जाती है, सब सृष्टि, सब जीव जंतु आराम कर रहे होते हैं, तब वो गुप्त पुरुष जो हैं वो रात के गुप्त के समय में, अंधेरे के समय में पुरुष के कर्म को लिख रहे होते हैं, ये आधी रात में क्या कर रहा है। जैसे दिन में कोई इंसान बड़ा महात्मा बन जाए और वो सच्चा उपदेश दृढ़ाने की कोशिश करे, सच्चे नाम के बारे में बताने की कोशिश करे, और फिर रात को वो उस परवरदिगार परमात्मा के जो गुप्त का समय है उसके अंदर वो अय्याशी करे, फिर वो चोरी करे, फिर वो विषय विकार के सम्मेलन में अपना कदम धरे, तो चेतर गुप्त, जो चेतर में तो उसके अच्छे काम को नियत दी जाती है, अच्छे काम का तो उत्तर दिया गया कि इसने अच्छा काम किया है दिन के अंदर, वो इसलिए कि दिन के अंदर सब दुनिया जाग रही होती है और आते जाते लोग उनको देखते रहते हैं। और जो रात का समय है, गुप्त का समय है, सब दुनिया सो जाती है विश्राम के लिए। इसीलिए साथ के रूम में भी कोई हो तो मालूम नहीं होता क्या है, वो भी सो रहे होते हैं। पर उस समय में जो गुप्त है उसकी हर एक बात को जज कर रहे होते हैं, लिख रहे होते हैं कि इसने क्या क्या किया हुआ है और ये आधी रात में क्या कर रहा है। तो फिर गुरु साहब फरमाते हैं, ऐ सिद्ध पुरुषो, गावह चित गुप्त लिख जाने, जो इन चीजों को भी लिख रहे हैं, चित्र गुप्त जो हैं उस परमात्मा की तारीफ को चित्रगुप्त भी गायन करते हैं। प्यार से उनके बनाए लफ्ज़ों को, उनके बनाए जज्बात को खुद चित्रगुप्त जो हैं वो प्यार से भीग कर परमात्मा गुण को गायन कर रहे होते हैं। तब गुरु नानक साहिब जी आगे फरमाते हैं सिद्ध पुरुषों के लिए, लिख लिख धर्म विचारे। गुरु साहब कहते फरमाते हैं, ऐ सिद्ध पुरुषों, फिर जो चित्रगुप्त ने लिखा होता है, जो रात दिन का लेखा किया होता है कि पुरुष दिन में क्या कर रहा था और रात में ये क्या कर रहा था, तो उसको लिख लिख के लिख लिख के धर्म विचारे अथवा धर्मराज के द्वार के अंदर जहाँ पे धर्मराज विराजमान होता है, शोभायमान होता है, फिर उसको धर्मराजा जी विचारते हैं। स्वयं धर्मराजा भी परवरदिगार को गाते हैं, उस परमात्मा के जज्बात को गाते हैं, पर स्वयं धर्मराजा भी जो लिखे पुरुषों के कर्म, गुणहीन, विषय विकार, अच्छे शुभ गुण, अशुभ गुणों की जो पालना करते हैं, उनके बारे में धर्मराजा जी बैठकर विचार करते हैं कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है। तो गुरु साहब जी इस तरीके से सिद्ध पुरुषों को श्रवण करा रहे हैं कि ऐ सिद्ध पुरुषों, उस परमात्मा उस वाहे गुरु को स्वयं धर्म राजा जो है, सृष्टि के धर्म की विचार करने वाला, सृष्टि के धर्म की पालना करने वाला धर्म राजा जो है, स्वयं उस परमात्मा की वो गुणगान, उस वाणी का, उस जज्बात का, उसके प्यार का स्वयं परमात्मा के खुद को धर्म राजा जी गायन करते हैं। तो कहने से मतलब ये हुआ कि ऐसा कोई भी इस दुनिया में नहीं है जो परमात्मा को गायन ना करता हो। तो फिर गुरु साहब से सिद्धों ने प्रश्न किया कि सतगुरु जी, हमारे तीन लोग माने जाते हैं। पहले जी है ब्रह्मदेव, सृष्टि वजेता है, वो सृष्टि को रचते हैं। दूसरे हमारे हैं अथवा हरिजन विष्णु भगवान जी, जो दुनियाओं का पालक करते हैं, जीव जंतु की पालना करते हैं। तीसरे हमारे स्वयं महादेव जी है जो संहार करता है। जब किसी जीव की आयु पूरी हो जाती है, काल अपने समय से महादेव जी उनका संहार करते हैं। तो क्या ये तीन लोग जो हैं, स्वयं ब्रह्मा जी, विष्णु जी, महादेव शंकर भगवान जी, क्या ये भी किसी और को गाते हैं? सुना है हमने कि ये खुद आप परमात्मा हैं। तो गुरु नानक साहब जी ने मुस्कुराते हुए एक उत्तर दिया उनको। तो गुरु साहब फरमाते हैं एक लाइन में बोलकर, गावह ईसर ब्रह्मा देवी, ऐ सिद्ध पुरुषो गावह, वो गाते हैं ईश्वर, ईश्वर शिव जी भगवान स्वयं परमात्मा की उस्तति करते हैं। उस वाहे गुरु की उस्तति, उस परमात्मा की उस्तति स्वयं शिव जी भगवान भी आप करते हैं। और स्वयं ब्रह्मदेव, ब्रह्मा देव जो है, सृष्टि रचयिता जो है, स्वयं परमात्मा वाहे गुरु की स्तुति करते हैं। उनके बारे में गुणगान, शब्द, कीर्तन, भजन, बंदगी, उनकी लीलाओं का अंत ना जानते हुए भगवान ब्रह्मदेव भी स्वयं उस परवरदिगार परमात्मा के गुण को गायन करते हैं, उनकी जय जयकार करते हैं, उनके शब्दों का जो है अभ्यास करते हैं। तो फिर गुरु साहब फरमाते हैं, सोहन सदा सवारे। गुरु साहब कहते हैं कि जो ये सब सोहन सदा सवारे, जो परमात्मा के उस शुभ गुणों को सवार सवार कर सदा सदा के लिए गायन करते हैं, दैवी शक्ति को, दैवी ताकत को, जो देवी ताकत है उसकी दैवी शक्ति जो है उसको स्वयं सवार सवार कर उसके जस को गायन करते हैं। सोहन सदा उसको सवार के अच्छे से उस शुभ गुण को बहुत प्रेम प्यार से गायन करते हैं। फिर गुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, गावह इंद इदासन बैठे।
फरमाते हैं गुरु साहिब जी, ऐ सिद्ध पुरुषों, इंद्र देवता पातशाहों का पातशाह जो इंद्र देव है, वो इंद्र तख्त पर बैठ के देवताओं के साथ समक्ष देवता जन उनके साथ बैठ करके उस परमात्मा की उस्तति को गा रहे होते हैं। स्वयं इंद्र देवता भी उस प्रभु के दर, उस प्रभु के जस को गाते हैं देवत आदर के साथ, बड़े प्रेम, बड़े सत्कार के साथ, बड़े मान के साथ, बड़े खुश दिल के साथ उस परमात्मा को स्वयं इंद्र देवता जी भी गायन करते हैं। सो इस प्रकार से गुरु साहब फरमाते हैं, देवतया दर नाले, सब देव लोक जितने हैं वो सब उनके साथ एक जगह इकट्ठा होकर बैठ जाते। जैसे हम सब जन बैठे हुए हैं और हम क्या कर रहे हैं, अब सब के सब बैठे हुए, हम तुम सब बैठकर एक जगह पर इकट्ठा होके उस परवरदिगार की उस्तति कर रहे हैं, उस परमात्मा के बारे में, उनके शुभ गुणों के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं। तो ऐसे ही उस परमात्मा की उस्तति को, उस परमात्मा के शुभ गुण को, उस परमात्मा के शुभ चिंतित जो ये सृष्टि है, शुभ चिंतक ये आसमान, गगन, थल, जमीन, ये सब वनस्पति, ये सब धूप दीप जितने हैं, ये शुभ चिंतित उस परमात्मा के हैं। और इसी तरीके से इंद्र देवता जी के साथ बैठकर उनके संगी साथी रंभा पछरा जो है, सती सची जो है, सब देवते उनके साथ बैठ करके एक जगह पर आसन पर बैठकर आसन लगा के उस परमात्मा की तारीफ, उस स्तुति को स्वयं देवी देवता समेत भगवान इंद्र जी भी गायन करते हैं। ऐसा गुरु नानक साहिब महाराज जी ने सिद्ध पुरुषों को उत्तर प्रश्न के अंदर उसके जरिए उनको समझाया और सत्य मार्ग पर उनको रास्ता बताने का गुरु साहब ने फैसला लिया अच्छे से कि अब ये सत्य के मार्ग पर आ जाएंगे। तो गुरु साहब फरमाते हैं, गावह सिद्ध समाधि अंदर, ऐ सिद्ध पुरुषों, जैसे आप जन बैठे हुए हो, ऐसे अनेक सिद्ध पुरुष हैं, अनेकों पुरुष सिद्ध लोग हैं जिनकी गिनती नहीं की जा सकती है। गुरु साहब फरमाते हैं कि सिद्ध जो समाधि जैसे जोड़कर बैठ जाते हैं, तो समाधि में ऐसे बैठकर अनेक सिद्ध पुरुष जो हैं वो इस तरीके समाधि लगाकर एक लिव जोड़कर उस परमात्मा को समाधि के अंदर बैठकर अपनी समाधि में लीन होकर उस परमात्मा को गायन करते हैं। गावन साध विचारे, जो साधु महात्मा हैं, जो जिन्होंने अपने तन और मन को, अपने हृदय को, अपने नौ इंद्रियों को और अपने द्वारों को जिन्होंने साध लिया है, वो साधु महात्मा भी उस परवरदिगार की तारीफ, उसकी दैवी शक्ति को गायन करते हैं खुश होकर के। इसलिए गुरु साहब फरमाते हैं, सिद्ध पुरुषों, ये सब के सब सिद्ध पुरुष महात्मा साधु जन उस परवरदिगार की तारीफ को गायन करते रहते हैं, उसके नाम को गायन करते रहते हैं। जैसे हम तुम सब मिलकर गाते हैं ना, सतनाम वाहेगुरु, सतनाम वाहेगुरु। कोई सिद्ध इस प्रकार से अभ्यास करता है, कोई सिद्ध इस प्रकार से अभ्यास करता है। देखो, परवरदिगार की सृष्टि में अनेक प्रकार के जीव होते हैं, अनेक प्रकार की जातें प्रजातियां होती हैं, पर सम परमात्मा के लिए सब बराबर है। इस्लाम हिज़्म में उस परमात्मा वाहेगुरु को अल्लाह के नाम पर सम्मिलित किया जाता है। अल्लाह ऐसे उसके नाम का रटन किया जाता है। इसी तरीके से और भी धर्मों में परमेश्वर के नाम पर, ईश्वर के नाम पर उनके गुण को गायन किया जाता है। और इस तरीके से हमारे ब्राह्मण भाई के धर्मों में राम नाम को गायन किया जाता है। इसलिए गुरु ग्रंथ साहिब जी में लिख भी दिया है, फरमाया हुआ है, राम राम करता सब जग फिरे, राम न पाया जाए। कि वो परमात्मा राम अकाल पुरख वाहे गुरु, जिसका कोई नैन नक्श नहीं है, जिसके हाथ पैर नहीं है, करता सब कुछ है, जिसके नैन और नक्श नहीं है फिर भी वो देखते हैं, जिनके कदम नहीं है तो फिर भी वो चलते हैं, उसको, उस परमात्मा को राम कहा जाता है। यहाँ पे राम का मतलब रामचंद्र नहीं है, यहाँ पे राम का मतलब वाहे गुरु परमात्मा का नाम राम है। इसलिए चारों हिज्मों में अपने अपने तरीके से धर्मों में परमात्मा के नाम को गायन किया जाता है। तो गुरु नानक साहिब महाराज जी ने सिद्ध पुरुषों को स्पष्ट वाणी में समझा दिया कि सब तरीके के धर्म, सब तरीके के लोग, सब तरीके के वनस्पति, सब तरीके के जीव जंतु उस वाहे गुरु, उस परमात्मा के नाम को सदैव गायन करते रहते हैं। और ऐसे कितने ही सिद्ध हैं, कितने साधु हैं जो उस परमात्मा के नाम को गायन करते करते इस संसार की यात्रा को विश्राम दे गए हैं।
अथवा यहाँ से चले गए हैं, और जो ऐसे गुण, शुभ गुणों को गायन करते गए हैं, परमात्मा के स्मरण सेवा को करते हुए गए हैं, वो सदैव परमात्मा के चरणों में मिल गए हैं। जैसे हजारों नदियाँ समंदर में मिल जाती हैं और पहचानना बहुत मुश्किल हो जाता है कि पानी कौन सा नदी का, किस नदी का इसमें आया है, पहचाना ही नहीं जाता है। तो इसीलिए चाहे किसी धर्म का हो, किसी प्रजाति का हो, जब वो परवरदिगार का नाम लेना शुरू करता है, वो परवरदिगार में लीन हो जाता है, उसकी पहचान नहीं होती है। ऐसा सिद्ध पुरुषों के साथ गुरु नानक साहिब महाराज जी उनके प्रश्न के उत्तर दे रहे हैं। तो आगे गुरु साहिब फरमाते हैं, गावन जति सती संतोखी। गुरु साहब फरमाते, ऐ सिद्ध पुरुषों, उस परमात्मा की तारीफ को गायन करने वाले जति लोग जो हैं, जो जति हैं, जो जति पुरुष लोग हैं, जिन्होंने आज तक अपने जत को भंग नहीं किया, बवंजा वीर छह जति लोग जो हैं, तो ये जति जो पुरुष हैं, इन्होंने अपने जत को कभी भंग नहीं होने दिया। ऐसे सिद्ध पुरुषों, जति पुरुष भी उस परमात्मा के नाम को गायन करते हैं, उस परवरदिगार के सच्चे नाम को गायन करते रहते हैं। सती जो सत के पक्के हैं, अपने सत से रता तिल मात्र भी डोलते नहीं हैं, छिन भी नहीं डोले हैं, वो भी इस परमात्मा को गाते हैं। संतोखी, जिनके सामने लाखों करोड़ों जवाहरात, हीरे आदि समंदर मोतियों से भर जाए, लाल से भर जाए, मणियों से भर जाए, तो फिर भी संतोखी पुरुष देख के ये बोले कि सब कुछ ये मिट्टी है, ये खाक है, केवल एक परमात्मा का नाम सत्य है, तो उसको बोलते संतोखी। वो भी उस परमात्मा के गुण को, उसकी तारीफ को, उसके जज्बात को, परमात्मा को सदैवली गायन करते रहते हैं। गावह वीर करारे, गावह वीर, जैसे वीर पंजाबी में बोलते ना, वीर तू मेरा भरा, मैं तेरा भरा, तू मेरा वड्डा वीर, छोटा वीर, ये पंजाबी में वीर, भाई को वीर बोलते हैं पंजाबी में। तो इसका संस्कृति माने क्या होता है? वीर योद्धे, जो वीर हैं, करारे, तगड़ी तलवार को मार देने वाले, वो भी उस परमात्मा को गायन करते हैं। तो ऐसे कह करके सिद्ध पुरुषों को शांत किया। गुरु नानक साहिब महाराज जी ने सिद्ध पुरुषों को ये सब उत्तर में, सब में गुरु साहिब नानक देव जी महाराज जी सब के बारे में जानू करा रहे हैं कि सब गाते हैं। सो आओ हम यहाँ पे जपजी साहिब की वाणी को विराम देते हैं। इसके बाद हम कल जो आने वाली वाणी है उसमें श्रवण करेंगे। भूल चूक की माफ़ी है। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह।